Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, today we will talk about array command. जी हाँ दोस्तों, आज हम autocad में सीखेंगे कि array command किस तरीके से काम करती है। दोस्तों, array command के अंदर तीन मेथड्स आते हैं। सबसे पहला आता है आपका rectangular array, दूसरा आता है आपका polar array and last one is path array. आज इस वीडियो में दोस्तों step by step with examples हम ये तीनों मेथड्स सीखेंगे। दोस्तों वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, यही कोई 15 मिनट्स, लेकिन दोस्तों मैं आपसे यही कहना चाहूँगा, अगर आपने मेरी वीडियो पूरी देखी तो आपको कहीं और array command सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। Let's have a look. दोस्तों जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, आज इस वीडियो में हम autocad के अंदर array command सीखेंगे। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, array command के अंदर तीन ऑप्शंस होते हैं, rectangular array, path array and last one is polar array. आज इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप ये तीनों ऑप्शंस सीखेंगे। तो दोस्तों मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ, array command के लिए जैसे ही आप कमांड लाइन में ए आर टाइप करेंगे, एंटर करेंगे, आपकी array command एक्टिवेट हो जाएगी। दूसरा दोस्तों, यहाँ पर ऊपर मेन्यू बार के अंदर मॉडिफाई है, मॉडिफाई में जब आप जाएंगे यहाँ पर भी आपको array command मिल जाएगी और मिल जाएंगे साथ में उसके ये तीनों ऑप्शंस। तीसरा दोस्तों, यहाँ पर भी ये एक आइकन दिया है, इसके जैसे ही आप ड्रॉप डाउन में जाएंगे आपको array command के तीनों ऑप्शंस मिल जाएंगे, rectangular array, path array and polar array. So friends, हम बात कर लेते हैं सबसे पहले rectangular array command की। तो उसके लिए दोस्तों मैं यहाँ पर एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर रहा हूँ हंड्रेड बाई फिफ्टी का, ताकि आप अच्छे से समझ जाएं कि rectangular array command कैसे काम करती है। ये हमारा रेक्टेंगल ड्रॉ हो गया है। अब दोस्तों array command के अंदर मैं rectangular array में गया हूँ, नीचे पूछ रहा है कमांड लाइन में सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किया है। जैसे ही मैंने यहाँ पर एंटर किया है दोस्तों, आप देखेंगे मेरे सामने यहाँ पर एक टूल पैलेट ओपन हो गया है rectangular array command का, और सेम यही सारे ऑप्शंस आपको यहाँ नीचे कमांड लाइन में भी देखने को मिल रहे हैं। अब इन सारे ऑप्शंस को अच्छे से समझने के लिए दोस्तों पहले मैं इसकी डायमेंशनिंग कर देता हूँ, ताकि हम अच्छे से समझ जाएं कि ये सारे ऑप्शंस क्या काम करते हैं। डी एल आई यहाँ से यहाँ तक दोस्तों ये कहलाती है कॉलम स्पेसिंग। यहाँ से यहाँ तक जो आपकी डायमेंशन है वो कहलाती है टोटल कॉलम डिस्टेंस। इसी तरीके से यहाँ से यहाँ तक दोस्तों रो स्पेसिंग और यहाँ से यहाँ तक टोटल रोज डिस्टेंस। अब दोस्तों मैंने ऑब्जेक्ट पर क्लिक किया है, अब दोस्तों हमारी जो कॉलम स्पेस है और कॉलम डिस्टेंस है, इसी तरीके से रोज़ स्पेसिंग है और रो डिस्टेंस है, उसको आप यहाँ से इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करेंगे तो मेरी row spacing and column spacing, total column distance and total rows distance increase या डिक्रीज़ होती हुई आपको यहाँ डायमेंशन में दिखेगी। अब दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है कॉलम स्पेसिंग 150, मैंने इसको कर दिया यहाँ पर 170। तो देखेंगे दोस्तों मेरी टोटल कॉलम डिस्टेंस ऑटोमेटिकली 510 हो गई है और मेरी जो कॉलम स्पेसिंग है यहाँ से यहाँ तक 170 हो गई है। इसी तरीके से यहाँ से यहाँ तक 170, यहाँ से यहाँ तक 170। अब दोस्तों हम रोज़ के अंदर चलते हैं। ये रोज़ स्पेसिंग है 75 है, इसको मैं 85 कर देता हूँ। तो देखेंगे मेरी 85 रोज़ स्पेसिंग हो गई है दोस्तों, और ऑटोमेटिकली मेरी जो टोटल रोज़ डिस्टेंस है वो 150 से 170 हो गई है। तो ये दोस्तों rectangular array command के अंदर column spacing total column distance था, row spacing total rows distance था। अब दोस्तों मैं डायमेंशन को रिमूव कर देता हूँ आगे का प्रोसेस बताने के लिए। अब देखेंगे दोस्तों मैंने जैसे ही ऑब्जेक्ट पर क्लिक किया है, यहाँ पर हमें दिख रहा है number of columns 4 and number of rows 3। Number of columns 4 को अगर मैं 5 करता हूँ तो क्या होता है, तो देखेंगे मेरे नंबर ऑफ कॉलम्स 5 हो गए हैं, 1 2 3 4 5। इसी तरीके से नंबर ऑफ रोज़ 3 है, 1 2 3, यहाँ पर नंबर ऑफ रोज़ मैं 4 कर देता हूँ तो क्या होता है, मेरे नंबर ऑफ रोज़ 1 2 3 4 हो गए हैं। तो दोस्तों ये नंबर ऑफ कॉलम्स था, ये वाला ऑप्शन नंबर ऑफ रोज़ था। अभी डायमेंशन के थ्रू हमने सीख लिया था column spacing, total column distance, rows spacing and total rows distance. तो ये था दोस्तों rectangular array command. अब इसके अंदर दोस्तों दो ऑप्शंस और आते हैं, वो मैं बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये जो आपको ग्रिप दिख रही है इसके बारे में भी बता देता हूँ। आप देखेंगे इन कॉलम्स के अंदर एक रेक्टेंगुलर ग्रिप दिख रही है और दो ट्रायंगुलर ग्रिप दिख रही है। इसी तरीके से रोज़ के अंदर एक रेक्टेंगुलर ग्रिप दिख रही है और दो ट्रायंगुलर ग्रिप दिख रही हैं। अब ये ग्रिप क्या काम करती हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम चलते हैं लास्ट वाले इस ट्रायंगुलर ग्रिप में। जैसे ही मैं माउस यहाँ पर रखूँगा दोस्तों आपको दिखाई देगा नंबर ऑफ़ कॉलम्स 5। मैं यहाँ पर एक क्लिक करूँगा और जैसे ही मैं माउस को लेफ़्ट डायरेक्शन में ले जाऊँगा मेरे नंबर ऑफ़ कॉलम्स देखेंगे घट रहे हैं, कॉलम्स 3 हो गए हैं, इधर चलूँगा 4 हो गए हैं। तो मेरे नंबर ऑफ़ कॉलम्स मैं इस ग्रिप से इंक्रीज़ कर सकता हूँ या डिक्रीज़ कर सकता हूँ। अब ये वाली जो ग्रिप है दोस्तों ये कॉलम स्पेसिंग को कम या बढ़ाने के लिए है। आप यहाँ से भी इसको कॉलम स्पेस को घटाया बढ़ा सकते हैं। माउस मैंने यहाँ रखा है, एक क्लिक किया है। अब मैंने 170 का 150 कर दिया है, तो देखेंगे मेरा कॉलम स्पेसिंग सब जगह 150 हो गया है। इसी तरीके से दोस्तों यहाँ पर दिख रहा है आपको टोटल रोज़ आपको 4 दिख रहे हैं। इस ग्रिप पे मैं एक क्लिक करता हूँ और माउस को जैसे मैंने नीचे की तरफ किया है, मेरे नंबर ऑफ़ रोज़ यहाँ पर 3 दिख रहे हैं। नंबर ऑफ़ रोज़ अब 3 हो गए हैं। इसी तरीके से इस वाली ग्रिप से दोस्तों, ये वाली जो ग्रिप है इस पे मैं क्लिक करूँगा, इससे रो स्पेसिंग हम घटाया बढ़ा सकते हैं। अभी 85 है, इसको मैं वापसी 75 कर देता हूँ, तो देखेंगे मेरी रो स्पेसिंग 75 हो गई है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है बेस पॉइंट। बेस पॉइंट क्या करता है, आपको दिख रहा है ग्रिप यहाँ पर सेंटर में है। बेस पॉइंट क्या करता है, सिर्फ ग्रिप को चेंज कर देगा, उसकी जगह को चेंज कर देगा। सपोज मुझे ये ग्रिप यहाँ से हटाकर यहाँ पर करनी है, तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और इस ग्रिप को मैं यहाँ पर कर दूँगा, तो देखेंगे सब जगह ग्रिप दोस्तों उसी पोर्शन पर पहुँच गई है। अब आता है दोस्तों rectangular array command के अंदर एसोसिएट। तो वो समझने के लिए दोस्तों फिर से मैं रेक्टेंगल ड्रॉ कर रहा हूँ हंड्रेड बाय फिफ्टी का। अब जैसे ही दोस्तों मैंने rectangular array command ली है, ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किया है, एंटर किया है, तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको दिख रहा है एक ऑप्शन एसोसिएट। ये क्या काम करता है, अभी मैं इसको एसोसिएट को ये ऑन है, इसे ऑन रहने देता हूँ और एंटर करता हूँ। तो क्या हुआ दोस्तों, अब मैं ऑब्जेक्ट को एक जगह क्लिक कर रहा हूँ तो मेरा सारा का सारा ऑब्जेक्ट एक ही बार में सेलेक्ट हो रहा है। और जबकि एसोसिएट को ऑफ करने पर क्या होगा वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। अगेन एक रेक्टेंगल ड्रॉ किया है दोस्तों हंड्रेड बाई फिफ्टी का। अब rectangular array command में गया हूँ, ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किया है, एंटर किया है। अब एसोसिएट को दोस्तों मैं यहाँ से, अब ये ब्लू कलर का है, it means ये ऑन है, इसको मैं ऑफ कर देता हूँ। अब मैं इसको एंटर करता हूँ तो अब देखेंगे दोस्तों मैं ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर रहा हूँ, ये सब अलग-अलग सेलेक्ट हो रहे हैं, एक ही बार में सेलेक्ट नहीं हो रहे हैं। जबकि यहाँ पर एसोसिएट ऑन था तो यहाँ पर मेरा ऑब्जेक्ट एक ही बार में सेलेक्ट हो रहा है। तो ये rectangular array command के अंदर एसोसिएट था। तो दोस्तों autocad के अंदर ये थी rectangular array command. तो दोस्तों polar array command शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ rectangular array command के अंदर एक ऑप्शन और भी है, वो है लेवल्स। जैसे ही मैंने ऑब्जेक्ट पे क्लिक किया, यहाँ पर आपको लेवल्स का ऑप्शंस दिखेगा और उसके यहाँ पर आपको तीन ऑप्शंस दिखाई देंगे, यानी कि levels count, level spacing and total level distance. ये दोस्तों काम कब करता है, जब आप जेड एक्सिस में काम करेंगे तब आपको ये काम करता हुआ दिखाई देगा। ये एक्स एंड वाई प्लेन में आपको काम करता हुआ नहीं दिखाई देगा। सपोज़ मैंने लेवल्स यहाँ पर वन है, इसको मैं यहाँ पर टू कर देता हूँ, लेवल स्पेसिंग फिफ्टी रहने देता हूँ एंड टोटल लेवल डिस्टेंस भी फिफ्टी रहने देता हूँ। क्लोज एरे देखेंगे लेवल्स काउंट मैंने टू किया था, कोई डिफरेंस नज़र नहीं आया। डिफरेंस देखने के लिए दोस्तों मैं यहाँ से अपना एक्सिस चेंज करता हूँ तो देखेंगे मेरा यहाँ पर नंबर ऑफ़ लेवल्स टू हो गए हैं, वन एंड टू, एंड इसी तरीके से इसका level spacing and total level distance fifty हो गया है। तो ये था दोस्तों rectangular array command के अंदर हमारा लेवल्स। तो अब बात कर लेते हैं दोस्तों हम polar array. तो उसके लिए दोस्तों मैं यहाँ पर एक सर्कल ड्रॉ कर रहा हूँ अच्छे से समझने के लिए। हंड्रेड रेडियस का दोस्तों ये सर्कल ड्रॉ किया है। अब इसी तरीके से दोस्तों मैंने एक और सर्कल यहाँ पर ड्रॉ किया है ट्वेंटी रेडियस का। अब चलते हैं polar array. Array command के अंदर polar array में गए हैं, नीचे पूछ रहा है सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट सेलेक्ट किया है, एंटर किया है। अब पूछ रहा है दोस्तों specify centre point of array, मैंने सेंटर पॉइंट दोस्तों ये ले लिया है। तो देखेंगे आपके सामने दोस्तों polar array का भी एक टूल पैलेट ओपन हो गया है। इसी तरीके से दोस्तों जैसे हमने rectangular array command के अंदर एसोसिएट सीखा, बेस पॉइंट सीखा एंड लेवल्स, ये भी तीनों ऑप्शंस सेम वही हैं, हम इन्हें यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे। हम अभी यहाँ पर फ़िलहाल इन दोनों ऑप्शंस की बात करेंगे। अभी दोस्तों आपको यहाँ पर दिख रहा है नंबर ऑफ़ आइटम्स, यहाँ पर दिख रहा है सिक्स, यानी कि one two three four five six. इसको दोस्तों मैं चेंज करके यहाँ पर एट कर रहा हूँ। तो देखेंगे जैसे ही मैंने नंबर ऑफ़ आइटम्स यहाँ पर एट किए हैं तो दोस्तों एंगल बिटवीन आइटम्स यानी यहाँ पर जो सिक्सटी था वो फोर्टी फाइव हो गया है। वापस से दोस्तों मैं इसको सिक्स कर रहा हूँ तो देखेंगे एंगल बिटवीन आइटम्स मेरा यहाँ पर सिक्सटी हो गया है। एंगल बिटवीन आइटम्स कैसे देखेंगे दोस्तों हम, यहाँ पर मैंने लाइन ड्रॉ कर ली है, कमांड दी है और ये मैंने चेक किया है, एंगल बिटवीन आइटम्स मेरा यहाँ पर सिक्सटी दिख रहा है। तो ये होता है दोस्तों angle between items polar array के अंदर। फिर से दोस्तों अब देखेंगे यहाँ पर आपको दिख रहा है एक फिल एंगल, यहाँ पर ये 360 दिख रहा है। It means यहाँ से दोस्तों जब आप शुरू करेंगे और वापस ऐसे घूमकर वापस यहीं तक आएंगे तो ये 360 डिग्री एंगल है। इसको अगर आप चेंज करेंगे दोस्तों, आइटम्स मेरे सिक्स ही हैं, इनको मैं चेंज नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ मैं फिल एंगल को चेंज कर रहा हूँ। 360 का मैं 180 कर रहा हूँ, तो देखेंगे क्या होगा। तो देखेंगे दोस्तों मेरा एंगल बिटवीन आइटम्स यहाँ पर 36 हो गया है और यहाँ तक ये 180 डिग्री एंगल है, तो मेरे सिक्स आइटम्स जो हैं 180 डिग्री एंगल तक ही बने हैं। वापस मैं इसको 360 कर देता हूँ, ये हो गया दोस्तों वापस 360। तो ये तीनों ऑप्शंस हमारे यहाँ पर क्लियर हो गए हैं, number of items, angle between items and fill angle. अब बात करते हैं दोस्तों रोज़ की। रोज़ में क्या होता है, सपोज़ मेरे यहाँ पर नंबर ऑफ़ रोज़ वन है, मैं इसको यहाँ पर थ्री कर रहा हूँ ये रो स्पेसिंग है 60 एंड टोटल जो हमारा रो डिस्टेंस है वो है 120। वो कैसे देखेंगे दोस्तों, 1 2 3, 3 हमारे रोज़ हो गए हैं और जी हमारा जो रो स्पेसिंग है वो 60 है, यानी कि इस सर्कल के सेंटर पॉइंट से इस सर्कल के सेंटर पॉइंट तक 60 डिस्टेंस है और यहाँ से यहाँ तक टोटल डिस्टेंस 120 है, जो कि आपको यहाँ दिख रही है। इसको वापस मैं दोस्तों 1 कर देता हूँ। बाकी दोस्तों बेस पॉइंट आपका वही है जो आपका मैंने वहाँ पर rectangular array command में बताया था, सिर्फ क्रिब की पोजीशन को चेंज करने के लिए हम बेस पॉइंट में जाते हैं। इसको हम क्लोज कर देते हैं दोस्तों। तो ये था दोस्तों हमारा array command के अंदर polar array. तो चलिए दोस्तों अब polar array के बाद बात कर लेते हैं path array की। path array क्या होता है दोस्तों, अपने ऑब्जेक्ट को किसी पाथ पर सिस्टमेटिकली तरीके से अरेंज करके बनाने को हम path array कहते हैं। तो उसके लिए दोस्तों मैं एक पाथ बना रहा हूँ। मान लीजिए मैंने एक स्प्लाइन बनाई है और इसी पाथ पर दोस्तों मैं अपने इस ऑब्जेक्ट को ड्रॉ करूँगा। ठीक है, अब दोस्तों मैं array command के अंदर path array में गया हूँ। ये मेरा ऑब्जेक्ट है, इसको मैंने यहाँ सेलेक्ट किया है, एंटर किया है। अब नीचे कमांड लाइन में पूछ रहा है सेलेक्ट पाथ कर्व। इस पाथ कर्व को दोस्तों मैंने यहाँ सेलेक्ट किया है। जैसे ही मैंने यहाँ इसको क्लिक किया है, आपके सामने path array का भी एक टूल पैलेट ओपन हो गया है। अभी मैं आपको बता दूं सबसे ज़रूरी path array में क्या है दोस्तों, वो है ऑप्शंस मेज़र। मेज़र के अंदर आपको दोस्तों दो ऑप्शन मिलेंगे, डिवाइड एंड मेज़र। अभी ये बाय डिफ़ॉल्ट मेज़र है, यानी कि जो आपको यहाँ पर इनेबल हुआ हुआ दिख रहा है option item spacing, it means ये मेज़र है। यहाँ पर आप जो भी डिस्टेंस लेंगे, सपोज़ ये मेरी जो स्प्लाइन है 2000 इसकी लेंथ है और मैंने यहाँ पर दोस्तों आइटम स्पेसिंग अभी 341 लिया है, इसको मैं चेंज करके 250 कर देता हूँ। तो देखेंगे मेरा आइटम स्पेसिंग जो है यहाँ पर कम हो गया है और नंबर ऑफ़ आइटम्स बढ़ गए हैं। जैसे कि देखेंगे नंबर ऑफ़ आइटम्स अभी 8 हो गए हैं और टोटल जो मेरी डिस्टेंस है दोस्तों साढ़े सत्रह सौ है, सत्रह सौ पचास यहाँ से यहाँ तक, और मेरी स्प्लाइन की जो लेंथ है वो मान लीजिए 2000 है। यानी मेज़र में क्या होता है फिर से समझ लीजिए। मेज़र में दोस्तों इस पॉइंट से लेकर चलेगा स्टार्ट कर कर यहाँ से यहाँ तक 250, अगेन 250, अगेन 250, अगेन 250। तो ऑटोमेटिकली दोस्तों ये नंबर ऑफ़ आइटम्स ले लेगा जितने भी इस लेंथ के अंदर कवर होंगे। अभी 250 अगर मैं लेंथ ले रहा हूँ, साढ़े सत्रह सौ इसकी आइटम डिस्टेंस आ रही है दोस्तों यहाँ से यहाँ तक। और अगर मैं यहाँ से यहाँ तक दोस्तों फिर लूँगा 250 तो ये यहाँ तक 250 से कम है, इसलिए इसने यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं बनाया। अब बात कर लेते हैं दोस्तों डिवाइड की।
डिवाइड में क्या होगा, डिवाइड में दोस्तों नंबर ऑफ़ आइटम्स इनेबल हो गया है। सपोज़ इसको मैं सिक्स कर देता हूँ अच्छे से समझाने के लिए। डिवाइड में क्या होता है दोस्तों, ये मेरा जो पाथ है इसका स्टार्ट पॉइंट ये है और एंड पॉइंट ये है। इस कॉर्नर को और इस कॉर्नर को दोस्तों ये ऑब्जेक्ट पकड़ कर रखेगा और आप चाहे कितने भी नंबर ऑफ़ आइटम्स घटा लें या बढ़ा लें, वो इस पॉइंट और इस पॉइंट के अंदर अंदर ही बनाएगा। सपोज नंबर ऑफ़ आइटम्स यहाँ पर मैं फोर कर रहा हूँ तो देखेंगे नंबर ऑफ़ आइटम्स फोर हो गए हैं और इसकी ऑटोमेटिकली डिस्टेंस सिक्सटी थ्री हो गई है, सॉरी सिक्स हंड्रेड थर्टी थ्री हो गई है। यहाँ से यहाँ तक सिक्स हंड्रेड थर्टी थ्री, यहाँ से यहाँ तक सिक्स हंड्रेड थर्टी थ्री। इसी तरीके से नंबर ऑफ़ आइटम्स मैंने यहाँ सेवन किए हैं तो देखेंगे दोस्तों मेरी ऑटोमेटिकली आइटम स्पेसिंग चेंज हो गया है, लेकिन इस पॉइंट और इस पॉइंट के अंदर अंदर ही मेरा ऑब्जेक्ट बन रहा है। जबकि मेज़र के अंदर क्या था दोस्तों, मेज़र के अंदर दोस्तों सिर्फ वो इस पॉइंट को मानता था एज ए स्टार्ट पॉइंट और अपनी उस डिस्टेंस को रेफरेंस देता था आइटम स्पेसिंग को जो हम डालते थे। अब वो जहाँ तक भी जाएगी वो वहाँ तक उस ऑब्जेक्ट को बनाता था। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको समझ में आया होगा पाथ एरे। बाकी दोस्तों base point, associate, levels and rows, ये सारे वही ऑप्शंस हैं जो कि हमने पिछले मेथड यानी पोलर एरे और रेक्टेंगुलर एरे में सीखा। तो ये था दोस्तों path array.
सो Friends, आपने देखा किस तरीके से बड़ी ही इजीली हमने आज autocad के अंदर array command के तीनों मेथड्स सीख लिए हैं, rectangular array, polar array and path array. अगर दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, और अगर आप घर बैठे complete autocad सीखना चाहते हैं और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों बहुत जल्दी अगली वीडियो में, तब तक के लिए हैव ए नाइस डे।